pm kisan samman nidhi yojana से सभी किसानों के खाते में एक साथ आ जाएंगे तीस हजार रुपए। जल्द करें ये काम। जी हाँ किसान भाइयों, इस बार पंद्रहवीं और सोलहवीं सत्रहवीं किस्त का पैसा एक साथ किसानों के खाते में जारी किया जाएगा। यानी कि किसानों के खाते में पंद्रहवीं किस्त का पैसा जारी कर दिया गया है। वहीं अब जल्द ही किसानों के खाते में सोलहवीं और सत्रहवीं किस्त का पैसा केंद्र की मोदी सरकार जारी करने वाली है। आप सभी किसान भाइयों को बता दें, जिन किसान भाइयों को पंद्रहवीं किस्त का लाभ नहीं मिला है उन सभी किसानों के लिए अच्छी खबर। और जो नए किसान यानी कि जो अभी अभी pm kisan yojana के तहत अपना रजिस्ट्रेशन करवाए हैं उन सभी किसानों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि इस बार नए किसानों को सीधे केंद्र की मोदी सरकार तीस हजार रुपये डीबीटी के माध्यम से जारी करेगी। ये पैसा किस प्रकार से मिलेगा और किन किसानों को मिलेगा, ये चीज़ आपको हम बताने वाले हैं किसान भाइयों। बस आप इस वीडियो में गौरतलब अंत तक बने रहिएगा। देखिए, जब कभी भी आप लोग को हम बता दें कि pm kisan yojana की कोई ऑफिशियल अपडेट आती है, आपको वीडियो के माध्यम से जरूर दिया जाता है। लिस्ट भी जारी हो गई है, इन राज्य के किसानों को तीस हजार रुपये दिए जाएंगे। आखिर किन किसानों को मिलेगा इस योजना का लाभ, हम सब कुछ इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। मोदी सरकार किसानों के लिए सबसे सफल योजना चला रही है, जिसका नाम है प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana। इसके अंतर्गत मोदी सरकार किसानों को सालाना दो हजार रुपये देती है, यानी कि तीन किस्तों के माध्यम से दो दो हजार टोटल छः हजार रुपये देती है। वहीं 2024 में इलेक्शन होना है, लोकसभा चुनाव का इलेक्शन होगा, जिसको देखते हुए केंद्र की मोदी सरकार pm kisan yojana की जो धनराशि उसको बढ़ा सकती है, यानी कि किसानों को छः हजार की जगह बारह हजार रुपये केंद्र की मोदी सरकार दे सकती है। और ये लाभ किस प्रकार से मिलेगा और किन किसानों को मिलेगा, कैसे मिलेगा, हम आप सभी किसान भाइयों की इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। देखिए, केवल इन्हीं किसानों को या फिर इन्हीं लोगों को मिलेंगे सोलहवीं और सत्रहवीं किस्त का पैसा। देखिए, आपको बता दें, अगर आप इस योजना के तहत इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको मैं बता दूं, आप लोग देखिए यहाँ पर, आप लोग देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, एलिजिबिलिटी स्टेटस। इसका मतलब होता है कि पात्रता की जांच, यानी कि आप pm kisan yojana के पात्र हैं या फिर नहीं हैं। देखिए, पात्र होने के लिए आपकी तीन कंडीशन है, कौन-कौन सी आप लोग देखिए। सबसे पहले तो आपका जो है लैंड सीडिंग आपका एकदम डन होना चाहिए, और साथ में आपका ई के वाई सी स्टेटस, आपका ई के वाई सी स्टेटस भी एकदम राइट होना चाहिए, और Aadhaar bank account seeding status A भी एस होना चाहिए। तो आप देखिए, जिन किसान भाई को मैं यहाँ पर खोल के रखा हूँ स्टेटस, इनका जो है लैंड सीडिंग नो दिखा रहा है। देखिए, इसका प्रभाव क्या पड़ा, आप देखिए अभी जो हाल ही में जो पंद्रहवीं किस्त का पैसा जारी किया गया तो उसमें क्या दिखा रहा है, लेटेस्ट installment date पंद्रहवीं किस्त जारी किया गया तो एफ टी ओ प्रोसीड यहाँ पर नो दिखा रहा है। देखिए कारण क्या दिखा रहा है, रीजन मतलब होता है कारण, आप F T O Not proceed, मतलब क्या लैंड not seeded, इनका जो जमीन का सत्यापन जिसे आप बोलते हैं भूलेख सत्यापन, वे सत्यापित ही नहीं, यानी कि इनका जो डॉक्यूमेंट है, यानी कि डॉक्यूमेंट का मतलब वो जो कागजात हैं, यानी कि जो ज़मीन के कागज़ हैं, वो अभी तक क्या हुआ ना pm kisan yojana में अपलोड ही नहीं किया गया। तो आप भी लोग भी अपलोड कर लीजिए। देखिए pm kisan yojana में आज जो किसान 16वीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं उन सभी किसानों को 2000 रुपये दिए जाएंगे। साथ ही जो किसान अभी तक भी एक भी किस्त का लाभ नहीं पाए, यानी कि नए किसान हैं, तो उन सभी को केंद्र की मोदी सरकार 30,000 रुपये देने का बड़ा ऐलान कर दी है। और किस प्रकार से इसका लाभ मिलेगा आपको हम बताएंगे, तो आप ध्यान से देखते रहिएगा। देखिए आपके खाते में आज आएंगे 2000 रुपये। जी हाँ किसान भाई, आज निश्चित तौर पर आपके खाते में 2000 रुपये आने वाले हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं pm kisan samman nidhi yojana की जो 16वीं किस्त का पैसा है किसानों के खाते में जमा होना भी यहाँ पर शुरू हो गया है। देख लीजिए यहाँ पर 8 करोड़ किसानों को 18,000 करोड़ दिया गया है, यानी कि बहुत सारे किसान इस बार ऐसे थे जिनको चार चार हज़ार रुपये और छः छः हज़ार रुपये दिया गया है। यानी कि जितने भी किसान थे जिनका भी पैसा रुका हुआ था उन सभी किसान भाइयों को पैसा जारी होना शुरू हो गया है, अगर उनका ये तीन काम फिक्स है तो। कौन कौन से देख लीजिए, मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ। यहाँ पर देख लीजिए, अगर आपका भूलेख सत्यापन, ई के वाई सी स्टेटस और आधार बैंक स्टेटस एकदम डन है तो आपको पैसे मिलना शुरू हो गए हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं आप सभी किसान भाइयों को दिखा दूं, यहाँ पर देख लीजिए एक और भी स्टेटस यहाँ पर लगाया हूँ। जैसे देख लीजिए यहाँ पर इनका लैंड सीडिंग यस है, आधार बैंक और स्टेटस यस है, और इनका के वाई सी भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, डन है। तो इनको जो है टोटल किस्तों का लाभ मिल गया है, ठीक है। जिसके बाद फिर मोदी सरकार ने किसानों के लिए एक और नई योजना का ऐलान कर दिया है, जिसके अंतर्गत किसानों को एक साथ मिलेंगे 30,000 रुपये खेती करने के लिए, और ये पैसा सीधा बैंक के खाते में जाएगा। और इसका लिस्ट भी जारी कर दिया गया प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के ऑफिशियल पोर्टल पर। और जिन किसान भाइयों का लिस्ट में नाम नहीं है वो सभी किसान भाई डीबीटी के ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर इसका आवेदन भी कर सकते हैं। और देखिए सभी किसानों के लिए जरूरी काम प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के तहत मोदी सरकार देने जा रही है खुशखबरी। प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के तहत मोदी सरकार एक और नई योजना जोड़ दी है, जिसके तहत किसानों को अब मिलेंगे 30,000 रुपये। आप लोग इसका लाभ किस प्रकार से लेंगे मैं बता दूं। देखिए ये लाभ किसको मिलेगा ये जानना जरूरी है। जैसे मान लेते हैं आप नए किसान हैं तो अब तक टोटल 15 किस्तें दी गई है। टोटल 15 किस्त, तो 15 किस्त में आप लोग 2000 मान लीजिए एक किस्त का, तो 15 दूनी का 30, यानी कि टोटल कितना बना यहाँ से 30,000। तो जो नए किसान हैं उनको 30,000 रुपये दिया जाएगा। साथ ही अगर आप आवेदन करते हैं तो आपको खेती करने के लिए भी पैसे मिलेंगे। धन्यवाद।